नारायण नारायण। श्री राम शरणम मम। द्वितीय प्रवचन। भगवान श्री राम के निवास के लिए जिन चौदह प्रकार के भक्तों का वर्णन किया गया है, उनमें से चौथे प्रकार के भक्त के लक्षणों की चर्चा करते हुए महर्षि वाल्मीकि कहते हैं कि प्रभु, जिनकी नासिका आपके पवित्र तथा सौरभ युक्त प्रसाद को सुगंध के रूप में ग्रहण करती है, जो वस्त्राभूषण आपका प्रसाद बनाकर धारण करते हैं, जो भोजन भी आपको अर्पित करने के बाद प्राप्त करते हैं, जो आपके तीर्थों की यात्रा करते हैं, ब्राह्मण देवता तथा गुरुजनों के चरणों में नमन और उनकी पूजा करते हैं, आप ऐसे भक्तों के हृदय में निवास कीजिए। इस प्रकार मानो इस चौथे स्थान की मूल वृत्ति प्रभु प्रसाद इस शब्द में छिपी हुई है। गुरु वशिष्ठ ने श्री भरत के समक्ष जहाँ पर आश्रम धर्म का निरूपण किया है, वहाँ एक ही दोहे में इन दोनों की भिन्नता की ओर संकेत करते हुए कहा कि सोचई ग्रही जो मोह बस करई करम पथ त्याग। वह गृहस्थ सोच करने योग्य है जो मोह के वशीभूत होकर कर्म पथ का त्याग करता है। इसका अभिप्राय है कि गृहस्थ जीवन को स्वीकार करने का अर्थ ही यह है कि हमने प्रवृत्ति तथा कर्म का मार्ग स्वीकार किया है। पर उसी दोहे में जब संन्यास धर्म की ओर संकेत किया गया तो यह कहा गया कि जिसने जीवन में प्रवृत्ति के विस्तार को स्वीकार कर लिया है तथा विवेक और वैराग्य का जिसमें अभाव है, वह संन्यासी शोक करने योग्य है। सोचई जली प्रपंच रत विगत विवेक विराग। इस संदर्भ में एक प्रश्न यह उठता है कि वस्तुतः निवृत्ति तथा प्रवृत्ति का मूल उद्गम है कहाँ? निवृत्ति और प्रवृत्ति का जो मूल उद्गम है वह तो ईश्वर ही है। ईश्वर ने स्वयं सृष्टि का निर्माण किया या ब्रह्मा को निर्माण करने की आज्ञा देकर मानो उसने प्रवृत्ति को जन्म दिया। दूसरी ओर एक ऐसा समय भी आता है कि जब सृष्टि का प्रलय हो जाता है और भगवान क्षीर समुद्र में नेत्र मूंद कर विश्राम करते हैं, शयन करते हैं। यह प्रलय तथा निद्रा वस्तुतः निवृत्ति के ही तो परिचायक हैं। पहले विस्तार तथा उसके पश्चात उसे समेटना तथा प्रगाढ़ निद्रा की ईश्वर में जो धारणा की गई, इसका तात्पर्य यह हुआ कि वस्तुतः प्रवृत्ति भी ईश्वर का ही रूप है और निवृत्ति भी, पर दोनों के साथ कुछ न कुछ समस्या है। निवृत्ति में समस्या यह है कि व्यक्ति शरीरधारी है, शरीर की रक्षा के लिए विषयों की आवश्यकता है। ऐसी स्थिति में कोई व्यक्ति कितना भी त्यागयुक्त तथा विरक्त जीवन स्वीकार क्यों न करे, किंतु क्या पूरी तरह विषयों का निषेध संभव है?
मात्रा में भले ही कमी हो, पर एक विरक्त को भोजन तो करना ही होगा, वस्त्र भी किसी न किसी रूप में स्वीकार तो करना ही होगा। विषयों से जुड़े रहने के कारण व्यक्ति में भोग लालसा कहीं न कहीं तो छिपी हुई है ही, बस समय पाकर वह किसी न किसी रूप में प्रकट ना हो जाए, यह संभावना तो हमेशा बनी ही रहेगी। व्यक्ति अत्यंत संयमित तथा नियमित जीवन व्यतीत करने की चेष्टा करे, किंतु अपने आप को सर्वदा निवृत्ति में स्थित रख सके ऐसे व्यक्ति बिरले ही होंगे। अन्यथा बड़े से बड़े व्यक्ति में भी प्रवृत्ति का बीज अथवा संस्कार छिपा रहता है। तुलसीदास जी से जब किसी ने पूछा, महाराज मैं संन्यास लेना चाहता हूँ, लूँ कि नहीं? तब उन्होंने कहा कि भाई इसका निर्णय तो मैं तब करूँगा कि जब पहले तुम यह बताओ कि तुम कच्चे घड़े हो अथवा पक्के घड़े। इसका अभिप्राय है कि घड़ा केवल एक आकृति का ही नाम नहीं है। जब कुम्हार शीतल जल से मिट्टी को गूंथ कर घड़े का निर्माण करता है, तब यद्यपि उस घड़े को देखकर कहा तो जाता है कि यह घड़ा है, किंतु घड़े के उस प्रारंभिक रूप को देखकर ही कुम्हार संतुष्ट नहीं हो जाता। अपितु मन चाही आकृति प्रदान करने के बाद भी उस घड़े में एक कार्य बाकी रह जाता है और वह कार्य है आग में डालकर पकाने का। आग में पके हुए तथा बिना पके घड़े में बहुत बड़ा अंतर है। अगर किसी को प्यास लगी हो और घड़े की आकृति देखकर वह कच्चे घड़े में रस्सी बांधकर पानी लेने के लिए उसे कुएँ में भेजे तो जल में पहुँचते ही वह घड़ा गल जाएगा। स्वयं गलने के साथ साथ वह जिस जल में जाएगा उसको भी गंदा बनाए बिना नहीं रहेगा। गोस्वामी जी ने कहा कि प्रारंभ में तो हमें भी अपने अंतःकरण को कोमल बनाना होगा। बिना अंतःकरण के कोमल हुए हम उसको जैसी आकृति चाहें वैसी नहीं दे सकते। संन्यास ग्रहण करने का तात्पर्य है कि जैसे पके हुए घड़े में जल प्राप्त होता है, इसी प्रकार पहले हम उसे वैराग्य की अग्नि में डालकर परिपक्व करें और परिपक्व करने के बाद अगर हम उसमें जीवन के दिव्य तत्व को ले आना चाहें तो ला सकते हैं, लेकिन कच्चे घड़े में तत्व रूपी जल लाना संभव नहीं है। तुलसीदास जी ने कहा कि अगर तुम्हारा मन वैराग्य की अग्नि में परिपक्व हो चुका है तब तो तुम संन्यासी हो। यदि मन परिपक्व नहीं हुआ है तो केवल बाह्य आकृति के रूप में, वस्त्र के रूप में संन्यास स्वीकार कर लोगे तो फिर उसका परिणाम यह होगा कि विरक्त मन संन्यास लेत जल नावत आम घरोसो।
आम घरों सो अर्थात कच्चे घड़े की तरह। इसका सीधा सा अभिप्राय है कि निवृत्ति की आड़ में भी कहीं ना कहीं प्रवृत्ति की समस्या विद्यमान है। ऐसी स्थिति को दृष्टिगत रखकर भक्ति मार्ग में दोनों के समन्वय की चेष्टा की गई है। अगर किसी वस्तु को हम बाजार से खरीद कर ले आवें और उसका सेवन करें तो वह वस्तु विषय का भोग है, लेकिन जब वही वस्तु भगवान को अर्पित कर दी जाती है तो वह नैवेद्य कहलाती है। तब उसे आप मिठाई अथवा अन्य वस्तु नहीं वरन प्रसाद समझकर ग्रहण करते हैं। अधिकांश लोग क्रिया के रूप में प्रसाद की परंपरा तो स्वीकार कर लेते हैं, पर वस्तुतः प्रसाद का उद्देश्य अर्थ क्या है, अगर इस पर विचार करके देखें तो निवृत्ति और प्रवृत्ति दोनों का समन्वय इस सूत्र में आपको दिखाई देगा। प्रवृत्ति के साथ दो प्रमुख दोष जुड़े हुए हैं और वे ही सारे संसार में माया के आधार हैं। उनको रामचरितमानस तथा हमारे शास्त्रों में नाम दिया गया अहमता और ममता, अर्थात मैं और मेरापन। जब श्री लक्ष्मण जी ने भगवान श्री राम से पूछा कि माया क्या है, तो भगवान श्री राघवेंद्र ने यही कहा कि मैं अरु मोर तोर तई माया। जो प्रवृत्ति है उसका मूल आधार यही है कि मैं यह हूँ, यह वस्तु मेरी है, इस पर मेरा अधिकार है। यही वृत्ति प्रत्येक व्यक्ति में है। इस मैं तथा मेरेपन को लेकर ही संसार में संघर्ष होता है। पूजा में प्रसाद अर्पण करना यह मात्र एक क्रिया नहीं है, वरन उस क्रिया के पीछे एक तात्पर्य निहित है। वैसे तो परंपरा के रूप में कई ऐसे हास्यास्पद दृश्य देखने को मिलते हैं। इस संदर्भ में मैं बहुत वर्ष पूर्व की एक बात नहीं भूल पाता हूँ। हमारे गांव में श्री हनुमान जी महाराज का मंदिर है। वहाँ बैठकर मैं जप कर रहा था। उसी समय हमारे गांव के एक सज्जन आए। वे हाथ में मिष्टान्न का एक बड़ा पात्र लिए हुए थे। उन्होंने कहा कि पुजारी जी नहीं हैं, अतः आप ही जरा भोग लगा दीजिए। मैंने भोग लगा दिया। बाहर कुछ बच्चे खड़े थे, अतः मैंने सोचा कि भोग तो लग ही चुका है, अब यह प्रसाद बच्चों को बांट देना चाहिए। यह विचार कर जब मैं बच्चों को प्रसाद देने चला तो वे सज्जन बोले कि आप तो इसमें से एक ले लीजिए, लेकिन बच्चों को मत बांटिए, मुझे लौटा दीजिए, क्योंकि जब मैं बीमार पड़ा था तो हनुमान जी से मनौती मानी थी कि अच्छा हो जाऊंगा तो आपको दस सेर लड्डू चढ़ाऊंगा। आज संयोग से मेरी बहन के यहाँ विवाह भी है, इसीलिए इसी मिठाई को वहाँ भी भेज दूंगा। इस तरह मनौती भी पूरी हो जाएगी तथा विवाह में भी मिठाई चली जाएगी।
अगर रूढ़ी के रूप में यही अर्थ रहा, तब तो प्रसाद का सारा तत्व ही समाप्त हो गया। इस प्रसंग में तीन वस्तुओं के साथ यह बात जोड़ी गई है, सुगंधि, वस्त्र तथा भोजन के साथ। ऐसा नहीं है कि जो व्यक्ति नैवेद्य अर्पण करेगा वह ग्रहण नहीं करेगा, बल्कि इसमें तो स्पष्ट ही कहा गया है कि प्रभु प्रसाद सूचि सुभग सुबासा, सादर जासु लहई नित नासा। तुम ही निवेदित भोजन करही, प्रभु प्रसाद पटभूषण धरही। भगवान को अर्पित करने के बाद आप वस्त्र भी धारण कीजिए तथा आभूषण भी और प्रसाद भी ग्रहण कीजिए। प्रसाद शब्द का प्रयोग सुगंध के संबंध में जो किया गया, उसमें निहित तात्पर्य बड़े महत्व का है। मिठाई के बारे में तो आप निर्णय कर सकते हैं कि किसको दें और किसको ना दें, पर जिस समय आप देवता के सामने धूप अर्पित करते हैं और धूप की जो सुगंध होती है, वह सुगंध आप लेते हैं कि नहीं? लेकिन क्या आप यह चेष्टा करते हैं अथवा करना संभव है कि यह सुगंध किसी और की नाक में ना घुसने पाए? विनय पत्रिका में तुलसीदास जी मानस पूजा के बारे में बताते हैं कि पूजन वस्तुतः क्रिया तथा भावना दोनों रूपों में होना चाहिए। वहाँ पर उन्होंने वर्णन किया कि धूप, दीप तथा नैवेद्य का क्या अर्थ है। उस पद में उन्होंने सुगंधी की जो वाक्या, व्याख्या की वह बड़ी अनोखी है। ऐसी आरती राम रघुबीर की करहि मन, अचर चर रूप हरि सरबग, सरबगत सरबदा बसत इति वासना धूप दीजई। भगवान सर्वव्यापी हैं, वे जड़ चेतन सब में व्याप्त हैं। यह वासना जो है उसे धूप के रूप में भगवान को अर्पित करना चाहिए। इसमें निहित संकेत यह है कि जो धूप हम तैयार करते हैं उसमें अनेक वस्तुओं को मिला देते हैं। उन वस्तुओं का रूप रंग एक दूसरे से सर्वथा भिन्न है, पर धूप को तैयार करके जब उसे अग्नि में डाल देते हैं तब अलग अलग पदार्थों के जो रंग रूप थे वे उस अग्नि में जाकर पूरी तरह समाप्त हो जाते हैं। उसमें से जो सुगंध उठती है उसके द्वारा दुर्गंध का निराकरण होकर उसका सौरभ चतुर्दिक फैल जाता है। इसी प्रकार हमारे आपके जीवन में भी भेद बुद्धि की दुर्गंध फैली हुई है। समाज में यह दुर्गंध अपने और पराई के रूप में चारों ओर व्याप्त है। वस्तुतः अपने और पराई की बात तो मन में तभी आती है जब समस्त प्राणियों में भगवान नहीं दिखाई देते। अगर जड़ चेतन समस्त पदार्थों में भगवान का साक्षात्कार होने लगेगा तब यह भेद मिट जाएगा। ज्ञान तो है अग्नि और संसार में जड़ चेतन के रूप में दिखाई देने वाले विविध प्रकार के जो भेद हैं वे ही हैं अन्य काष्ठादिक वस्तुएँ। उनको हम स्नेह से मिश्रित करके धूप बनावें तथा सर्वत्र ईश्वर की उपस्थिति का अनुभव करें। गोस्वामी जी कहते हैं कि भगवान को सच्चे अर्थों में धूप देना यही है।
सरल अर्थों में इसे यूँ कह सकते हैं कि जब तक वस्तु को आप अपनी समझते हैं, तब तक वह आपकी है तथा उस पर आपका अधिकार है। पर प्रसाद के रूप में अर्पित कर देने के बाद उसमें से दो बातें छूट जाती हैं। बहुत से लोग हँसी में यह कहते भी हैं कि भगवान को जो आप अर्पित करते हैं, उसमें से भगवान तो कुछ भी नहीं खाते, वह तो जितना है उतना का उतना ही लौट आता है। भगवान वस्तु नहीं खाते, पर यदि आप खिलाना चाहें तो वे उसमें से दो वस्तुएँ खा लेते हैं। भोग लगने के बाद मिठाई आपकी नहीं रह गई। आप यह नहीं कह सकते कि इस पर मेरा अधिकार है। इसका अभिप्राय है कि भगवान ने अहमता तथा ममता को तो ले लिया और वस्तु आपको लौटा दी। मानो भगवान कहते हैं कि वस्तु का सेवन तो करो, पर अहमता और ममता मुझे अर्पित कर दो। भोग की समस्या यही है कि हम उससे मैं और मेरापन जोड़कर स्वीकार करते हैं, इसीलिए वह संघर्ष का हेतु बनता है। पर प्रसाद बनते ही उसके प्रति मैं और मेरापन छूट गया। अब उस पर आपका अधिकार नहीं रह गया। जब तक वह वस्तु मिठाई है, तब तक आपकी है, लेकिन शास्त्र कहते हैं कि ईश्वर को अर्पित करने के बाद प्रसाद स्वयं भी लीजिए और दूसरों को भी बांटिए। यह निहित संकेत केवल मिठाई के संदर्भ में ही नहीं, अपितु प्रत्येक वस्तु के संबंध में सत्य है। संसार की प्रत्येक वस्तु या संसार को जब तक हम भोग की वस्तु मानेंगे, तब तक वे अनर्थ और संघर्ष के हेतु बनेंगे। लेकिन जब हम भगवान को अर्पित करके उसमें मेरा मुझको कुछ नहीं, जो कुछ है सो तोर, तेरा तुझको सौंपिया क्या लागा है मोर, ऐसी समर्पण की भावना करते हैं, तब वह प्रसाद हो जाता है। लंका प्रवृत्ति का नगर है। श्री हनुमान जी शांति रूपा सीता जी की खोज में लंका में जाते हैं। यहाँ पर वार्तालाप के अंत में किशोरी जी से हनुमान जी ने कहा, माँ मुझे बड़ी भूख लगी हुई है। प्रश्न यह है कि फल तो वाटिका में पहले से ही लटक रहे थे। हनुमान जी पहले भी फल खा सकते थे, लेकिन उन्होंने फलों को नहीं खाया, बल्कि माँ से कहने लगे कि मुझे बड़ी भूख लगी है। माँ यह पूछ सकती थी कि अगर इतनी तीव्र भूख लगी थी तो तुम तो स्वतंत्र थे ही, वाटिका में ही वृक्ष की डाल पर बैठे भी हुए थे, उस समय तुमने क्यों नहीं खाया? किंतु ऐसा न करने के पीछे हनुमान जी का तात्पर्य बड़ा अनोखा है। व्यवहार की दृष्टि से देखें तो वह वाटिका रावण की है। यदि रावण की वाटिका का फल हनुमान जी खा लें तो उसका परिणाम क्या होगा?
हमारे शास्त्रों में इस ओर संकेत करते हुए कहा गया है कि भोजन से मन का बड़ा संबंध है। अगर अशुद्ध अन्न का भोजन किया जाए तो मनुष्य के मन में अपवित्रता आने की संभावना बनी रहती है। महाभारत में तो इसे लेकर एक सांकेतिक कथा ही आती है। भीष्म पितामह जिस समय शरशैया पर पड़े हुए थे, भगवान कृष्ण ने पांडवों से कहा कि हम लोगों को चलकर भीष्म पितामह से धर्म की शिक्षा लेनी चाहिए। पितामह जब धर्म का उपदेश देने लगे, तब द्रौपदी को हँसी आ गई, क्योंकि द्रौपदी के स्वभाव में कुछ तेजस्विता की मात्रा अधिक थी। पितामह ने पूछा, पुत्रवधु, इस उपदेश के अवसर पर तुम्हें हँसी क्यों आ गई? द्रौपदी ने कहा, पितामह, आज आप धर्म की इतनी सूक्ष्म व्याख्या कर रहे हैं, पर जब दुर्योधन की सभा में मुझे नग्न किया जा रहा था और उस समय आपसे मैंने पूछा था कि यह जो व्यवहार मुझसे किया जा रहा है, वह धर्म है या अधर्म, तब आप चुप कैसे रह गए थे? भीष्म पितामह ने कहा, पुत्री, उस समय दुर्योधन का अन्न खाने से मेरी बुद्धि दूषित हो गई थी, इसीलिए मैं उत्तर देने की स्थिति में नहीं था। पर अब अर्जुन के बाणों के प्रहार से जितना दूषित रक्त था वह बह गया। इसीलिए अब मेरी बुद्धि शुद्ध हो गई है और मैं सत्य का वर्णन करने में समर्थ हूँ। इस कथा का अभिप्राय है कि जब भी हम वस्तु को किसी व्यक्ति से स्वीकार करते हैं तो जिसकी वस्तु है, हम उससे प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकते। प्रभावित करने वाले व्यक्ति के अंतःकरण में अगर दोष है तो हम चाहे कितने भी अच्छे क्यों ना हों, फिर भी अन्याय तथा बुराई का समर्थन करने लग जाते हैं। चित्रकूट में एक महात्मा थे। वे इस विषय में इतने सावधान थे कि खेत में बैल से भी हल नहीं चलाते थे, क्योंकि बैल को कष्ट होगा और अन्न दूषित हो जाएगा। इसीलिए खेत को स्वयं हाथ से किसी प्रकार खोद कर बीज डाल देते थे, स्वयं काटते थे, मात्र उतने अन्न के सेवन से ही वे रहते थे। पवित्रता का आदर्श भले ही उन्होंने बनाया हो, पर इतनी सावधानी रखना क्या सभी के लिए संभव है? इस संदर्भ में महाभारत में तो एक बड़ी प्रसिद्ध कथा आती है, महारथी शल्य की। महारथी शल्य पांडवों की ओर से लड़ने के लिए सेना लेकर आ रहे थे, पर मार्ग में दुर्योधन ने उनके स्वागत का बड़ा अच्छा प्रबंध किया। युधिष्ठिर उनके स्वागत के लिए प्रबंध नहीं कर सके। अनजाने में यह समझकर कि युधिष्ठिर ने उनके भोजन तथा विश्राम का प्रबंध किया है, उन्होंने दुर्योधन का अन्न स्वीकार कर लिया। प्रातःकाल होने पर उन्होंने सेवकों से कहा कि महाराज युधिष्ठिर को मेरी ओर से धन्यवाद कहना।
सेवकों ने कहा, महाराज, हम तो दुर्योधन की ओर से आए हैं, युधिष्ठिर की ओर से नहीं। तब महाराज शल्य ने निर्णय किया कि जब मैंने दुर्योधन का अन्न खा ही लिया है, तब तो दुर्योधन की ओर से ही लड़ना ठीक है। और वे लड़े भी दुर्योधन की ओर से तथा मारे भी गए। इस संदर्भ में कहा जा सकता है कि दुर्योधन का अन्न खाने के बाद शल्य यदि दुर्योधन की ओर से लड़े तो रावण की वाटिका का फल खाने के बाद श्री हनुमान जी को भी रावण की ओर से लड़ना चाहिए था, पर श्री हनुमान जी रावण की ओर से नहीं लड़े। यद्यपि वाटिका, नगर तथा सब कुछ रावण का दिखाई देने पर भी हनुमान जी जानते हैं कि रावण इसका असली स्वामी नहीं है। वे जगजननी श्री सीता जी से अनुमति मांगते हैं, माँ, मुझे अत्यंत भूख लगी है तथा यहाँ वृक्ष में फल भी बड़े सुंदर लगे हुए हैं, यदि आपकी आज्ञा हो तो खा लूँ। यहाँ यह प्रश्न उपस्थित होता है कि हनुमान जी को फल खाने की आज्ञा श्री सीता जी से लेनी चाहिए थी कि रावण से। व्यवहार की दृष्टि से देखें तो श्री हनुमान जी को आज्ञा रावण से लेनी चाहिए, क्योंकि यह वाटिका रावण की है। आगे चलकर जब श्री हनुमान जी रावण की सभा में गए तो उसने यही आरोप उन पर लगाया भी। रावण ने हनुमान जी से पूछा, तुम विचार करके देखो कि दूसरे की वाटिका में बिना पूछे फल खाना क्या धर्म के अनुकूल है? यह तो बहुत बड़ी चोरी है और इस चोरी के अपराध में ही मैंने तुम्हें पकड़वा कर बुलवाया है। रावण का प्रश्न बाह्य दृष्टि से बिल्कुल ठीक है, पर हनुमान जी ने फल खाने की आज्ञा रावण से न लेकर सीता जी से क्यों ली? श्री सीता जी पृथ्वी की पुत्री हैं। वाटिका के वृक्षों का जन्म पृथ्वी से ही होता है। वृक्षों में जो फल लगते हैं, यह किसी व्यक्ति का चमत्कार न होकर पृथ्वी का चमत्कार है। मानो श्री हनुमान जी ने कहा, माँ, नकली स्वामी से मैं क्यों पूछूं? इसकी वास्तविक स्वामिनी तो आप हैं। अगर आप आज्ञा दे दें तो मैं फल खा लूँगा। माँ यदि चाहती तो कह सकती थी कि दूसरे की वाटिका का फल मत खाओ, पर माँ ने यह नहीं कहा, वरन वे कहती हैं कि जब तुमने मुझसे पूछा है तो मैं यही कह सकती हूँ कि तुम जाओ और वाटिका में जाकर मधुर फल खाओ, पर इसके साथ साथ एक बात का ध्यान अवश्य रखना कि रघुपति चरण हृदय धरी, पहले भोग लगा लेना, और भोग लगाने के लिए तुम्हें कहीं दूर जाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि प्रभु तो तुम्हारे हृदय में ही हैं। प्रणवौ पवन कुमार खल बन पावक ज्ञान धन, जासु हृदय आगार बसही राम सर चापधर। माँ ने कहा, हनुमान, तुमने मुझसे आज्ञा तो ले ली है, पर फल खाने से पहले उसे भगवान को अर्पित करके प्रसाद बना लेना तथा भगवत प्रसाद की दृष्टि से ही ग्रहण करना। इसका अभिप्राय है कि यद्यपि वस्तु तो वही दिखाई देती है, पर उसके प्रति विवेक बदल गया, वृत्ति बदल गई। उपनिषद के मंत्र में वर्णित ईशावास्यमिदं सर्वम का मूल सूत्र भी यही है।
यही संकेत आपको श्री हनुमान जी के लंका प्रवेश के संदर्भ में मिलेगा। श्री हनुमान जी ने सोचा कि मैं लंका में कैसे बैठूं? तब उन्होंने निर्णय किया कि अति लघु रूप धरऊं निसी नगर करऊं पैसार। मैं अपने आप को अत्यंत छोटा बनाकर रात्रि में नगर में प्रवेश करूँगा। इसका अभिप्राय है कि हनुमान जी प्रवृत्ति के नगर में बैठना चाहते हैं। हनुमान जी वैराग्य और निवृत्ति के रूप हैं। गोस्वामी जी जब लंका का वर्णन करते हैं तो बताते हैं कि लंकिनी ही मूर्तिमती प्रवृत्ति है। यद्यपि वे इतने सावधान होकर चले, फिर भी लंकिनी ने उन्हें पकड़ ही लिया। उसकी आँखें कितनी पैनी हैं, इसका पता इसी से चल जाता है कि इतनी सावधानी के बाद भी लंकिनी पहचान गई कि कोई बंदर मच्छर का रूप बनाकर भीतर घुसना चाहता है। गोस्वामी जी लिखते हैं, मसक समान रूप कपिधरी, लंक ही चले सुमिरी नरहरि। श्री हनुमान जी मच्छर का रूप बनाकर तथा श्री नरसिंह भगवान का स्मरण करके लंका में बैठते हैं। तब लंकिनी ने श्री हनुमान जी को पहचान कर कहा, सो कह चले सी मोहि निंदरी, तू कहाँ जा रहा है? क्या मेरे मर्म को तू नहीं जानता? जान ही नहीं मरम सठ मोरा, मोर आहार जहाँ लगी चोरा। सुंदर कांड बड़ा अनोखा कांड है। इसमें आपको श्री हनुमान जी के चरित्र की अनेक विशेषताएँ मिलेंगी। श्री हनुमान जी कहीं भारी हो जाते हैं तो कहीं हल्के, कहीं वे छोटे होते हैं तो कहीं अत्यंत छोटे हो जाते हैं, कहीं बड़े तथा कहीं अत्यंत बड़े बन जाते हैं। इसका अर्थ यह नहीं है कि हनुमान जी किसी चमत्कार या जादूगरी का प्रदर्शन करना चाह रहे थे। अधिकांश महापुरुष ऐसे होते हैं जिनमें किसी एक योग की प्रधानता होती है, किसी में कर्म योग की, किसी में ज्ञान योग की तथा किसी में भक्ति योग की। किंतु श्री हनुमान जी कर्म योग, ज्ञान योग तथा भक्ति योग आदि सभी योगों के आचार्य हैं। मानो श्री हनुमान जी यह बताना चाहते थे कि प्रवृत्ति में जब हम प्रवेश करें तब कितनी सावधानी की आवश्यकता है तथा किस परिस्थिति में कौन सा रूप धारण कर उसका सामना करना चाहिए। श्री सीता जी का दर्शन दो स्थानों पर किया जा सकता है, एक तो चित्रकूट में तथा दूसरे त्रिकूट लंका में। चित्रकूट में श्री सीता जी का दर्शन श्री भरत जी तथा अयोध्या वासियों ने किया और लंका में श्री सीता जी का दर्शन श्री हनुमान जी ने किया। चित्रकूट निवृत्ति है जहाँ पर एक और सर्व त्याग कर भगवान श्री राम विद्यमान हैं। श्री भरत जी भी विशाल राज्य को छोड़कर वहाँ आते हैं और भगवान श्री राघवेंद्र सहित श्री सीता जी का दर्शन करते हैं। निवृत्ति के मार्ग में, त्याग के मार्ग में किसी विशेष विघ्न बाधा की समस्या नहीं है। उसमें थोड़े से ही विघ्न आते हैं जिनको पार करके शांति की प्राप्ति बड़ी सरलता से हो जाती है।
पर लंका तो प्रवृत्ति की नगरी है, जिसमें विघ्न ही विघ्न है। लंका के मार्ग में हनुमान जी के सामने मैनाक, सुरसा तथा सिंहिका आदि अनेक विघ्न आते हैं। श्री हनुमान जी को जो मिलता है वह खा लेना चाहता है। सुरसा कहती है, मैं तुम्हें खा लूँगी। सिंहिका कहती है, मैं खाऊँगी। और आगे जाकर लंकिनी भी कहती है कि मैं तुम्हें खाऊँगी। इसका तात्पर्य है कि भोगी व्यक्ति सोचता है कि मैं भोगों को खा लूँ, लेकिन सत्य यह नहीं है। इसीलिए भर्तृहरि जी ने कहा कि भोग न भुक्ता वयमेव भुक्ता। लगता तो यह है कि हम भोगों का भोग कर रहे हैं, पर अंत में गणित करने पर पता चलता है कि हमने नहीं, अपितु भोगों ने ही हमको भोग लिया। भोग तो ज्यों के त्यों बने रहते हैं, पर व्यक्ति ही भुक्त होकर समाप्त हो जाता है। प्रवृत्ति नगर में सब खाने वाले हैं। इसीलिए हनुमान जी ने जब श्री सीता जी से कहा कि माँ, मुझे अत्यंत भूख लगी है, तो श्री सीता जी ने पूछा कि तुम इतनी लंबी यात्रा करके आए हो, क्या कहीं रास्ते में तुम्हें भोजन नहीं मिला? हनुमान जी ने कहा, माँ, अभी तक जितने मिले सब खाने वाले मिले, खिलाने वाला तो कोई मिला ही नहीं। प्रवृत्ति के मार्ग में यह खाने वाला शब्द बड़ा व्यापक है, क्योंकि यहाँ पर सब एक दूसरे को निगलने के लिए प्रस्तुत हैं। व्यक्ति अगर बहुत अधिक सावधान न हो तो प्रवृत्ति का ग्रास बने बिना नहीं रहेगा। श्री हनुमान जी अलग अलग प्रसंगों में अलग अलग योगों की उपयोगिता बताते हैं। इसका तात्पर्य है कि प्रवृत्ति में कर्म, ज्ञान तथा भक्ति तीनों मार्गों की उपयोगिता है। हनुमान जी छोटे बन जाते हैं, यह भक्ति योग है। बड़े बन जाते हैं, यह मानो ज्ञान योग है। जब श्री हनुमान जी भारी बन जाते हैं, यह मानो उनमें ज्ञान का गुरुत्व है। जब वे हल्के हो जाते हैं तो यह मानो कर्तृत्व के अहंकार का त्याग है। इसके द्वारा श्री हनुमान जी यह बताते हैं कि कौन सी प्रवृत्ति सामने आवे तब कौन सा योग सबसे अधिक उपयोगी है। जब श्री हनुमान जी समुद्र पार करने को प्रस्तुत होते हैं, उस समय वे जिस पर्वत के ऊपर पैर रखकर छलांग लगाते हैं, वह पर्वत उनके बोझ से पाताल में चला जाता है। जही गिरी चरण देई हनुमंता, चले उसोगा पाताल तुरंता। हनुमान जी छलांग लगाकर चले गए। इतना ही कह देना बहुत था, पर उनके बोझ से पर्वत पाताल में चला गया। इसका सांकेतिक अर्थ है कि श्री हनुमान जी को देहाभिमान के समुद्र को पार करके लंका में जाना है। यह पर्वत सात्विक अहंकार का प्रतीक है। जब श्री हनुमान जी साधक के रूप में लंका की ओर प्रस्थान करते हैं, तब छलांग लगाने के लिए पर्वत का आश्रय तो उनको भी लेना ही पड़ता है। इसका अभिप्राय है कि जब आप साधन करने चलेंगे, तब सात्विक अहंकार का आश्रय लिए बिना आप साधन नहीं कर सकते।
इसीलिए हनुमान जी ने उस सात्विक अहंकार के पर्वत से छलांग तो लगाई, लेकिन छलांग लगाने के साथ साथ हनुमान जी ने उसे पाताल में भेज दिया, उसे छोड़ दिया। सात्विक अहंकार को सर्वदा स्वीकार ही मत किए रहिए, अपितु उससे अलग होकर आगे बढ़ने की भी चेष्टा कीजिए। यह है हनुमान जी का गुरुत्व। गुरु शब्द का अर्थ है भारी। यद्यपि अभिमान भी बहुत भारी है, पर जो अभिमान को भी नीचे दबा दे, उसका गुरुत्व ही सच्चा गुरुत्व है। यह श्री हनुमान जी महाराज का दिव्य ज्ञान योग है। श्री हनुमान जी महाराज सुरसा पर ज्ञान योग तथा भक्ति योग दोनों प्रकार से विजय प्राप्त करते हैं। पहले जब सुरसा ने जितना मुंह फैलाया, हनुमान जी उससे भी बड़े होते चले गए। वह ज्ञान योग है। जब सुरसा ने सौ योजन का मुंह फैलाया, तब हनुमान जी ने विचार किया कि ज्ञान मार्ग तो बड़ा लंबा मार्ग है, इसने सौ योजन का मुंह बनाया है तो मैं दो सौ योजन का बनूं, फिर यह चार सौ योजन का मुंह बनाएगी तो मुझे आठ सौ योजन का बनना पड़ेगा। इस प्रकार तो इसका अंत न जाने कब होगा। इसीलिए अब तो मुझे कोई सरल उपाय निकालना ही ठीक रहेगा। तब उन्होंने सतजोजन तेहि आनन कीन्हा, अति लघु रूप पवन सुत लीन्हा। लघु ही नहीं, अति लघु रूप बना लिया। लघु और अति लघु में अंतर यह है कि लघु तो वह है जो दिखाई दे, पर अति लघु का तात्पर्य है जो बिल्कुल दिखाई न दे। हनुमान जी इतने छोटे बन गए कि सुरसा ढूंढने लगी कि बंदर कहाँ चला गया। इसी बीच हनुमान जी उसके मुंह में बैठकर बाहर निकल आए। यह सुरसा लोकैषणा थी। हनुमान जी ने मानो बताया कि लोकैषणा में जब आप जब तक आप दिखाई देने की चेष्टा करेंगे तब तक कोई ना कोई खाने की चेष्टा भी करेगा। इसीलिए आप अपने को अति लघु बना लीजिए ताकि आपको कोई देख ही नहीं सके। लोकैषणा को जीत लेने का यही एकमात्र उपाय है। आगे चलकर सिंहिका ने छाया पकड़कर हनुमान जी को खींचने की चेष्टा की। यह सिंहिका ईर्ष्या का रूप है। श्री हनुमान जी ने ज्ञान योग का आश्रय लेकर सिंहिका को भी परास्त कर दिया, क्योंकि ईर्ष्या द्वैत में ही होती है। अंत में लंकिनी आई। यह लंकिनी साक्षात प्रवृत्ति है। अभी तक तो केवल मार्ग के विघ्न थे, वस्तुतः प्रवृत्ति में प्रवेश तो अब हो रहा है। यहाँ पर श्री हनुमान जी छोटे बनकर चले, मानो उन्होंने पहला सूत्र दिया कि प्रवृत्ति में अगर हम प्रवेश करें तो अत्यंत छोटे बनकर। किंतु समस्या यह है कि इससे भी काम नहीं बना, क्योंकि प्रवृत्ति रूपी लंकिनी की आंख इतनी पैनी है कि बहुत छोटे बन जाने पर भी उसने श्री हनुमान जी को पहचान लिया।
वह बोली कि मैं तुम्हें खाऊँगी। हनुमान जी ने पूछा, क्या तुम भूखी हो? ये जितने प्रवृत्तिवादी होते हैं, अपनी भूख को सैद्धांतिक रूप अवश्य दे देते हैं। लंकिनी ने कहा, मैं भूखी तो नहीं हूँ, पर तुम्हें खाऊँगी, क्योंकि मैंने निर्णय किया है कि मोर आहार जहाँ लगी चोरा, मैं चोरों को खा जाऊँगी। इसीलिए मैं तो संसार से चोरों को मिटाने के लिए तुम्हें खाना चाहती हूँ। उस समय श्री हनुमान जी ज्ञान योग का आश्रय लेकर तुरंत विशाल बन गए तथा वैराग्य का ऐसा मुक्का चलाया कि मुठिका एक महाकपिहनी रुधिर बमत धरनी ठन बने। प्रवृत्ति मुँह के बल गिर गई, उसके मुँह से रक्त निकलने लगा। वह हाथ जोड़कर खड़ी हो गई और श्री हनुमान जी की स्तुति करने लगी। बाद में बंदरों ने हनुमान जी से पूछा, महाराज, आपने लंकिनी के सिर पर ही मुक्का क्यों मारा? हनुमान जी ने कहा कि उसकी नासमझी देखकर मुझे दया आ गई। वह कह रही थी कि मैं चोरों को खाती हूँ। अगर सचमुच चोरों को खाने वाली होती तो सबसे पहले रावण को खाती, जिसने श्री सीता जी को चुराया था, जो वास्तविक चोर था। उसे तो उसने समझ लिया स्वामी, लेकिन मैं जो चोरी का पता लगाने आया था उसको चोर मान रही थी, इसीलिए मैंने मुक्का मारा। यही ज्ञान वैराग्य की भूमिका श्री हनुमान जी की है। ज्ञान का तात्पर्य है वास्तविकता को जान लेना। लंकिनी ने जब कहा कि प्रभु सी नगर की जय सब काजा, तो श्री हनुमान जी ने पूछा कि क्या अब तुम मुझे चोर नहीं समझती हो? लंकिनी ने कहा, नहीं, अब मेरा विचार बदल गया है। मैं समझ गई हूँ कि वास्तविक स्वामी तो एकमात्र ईश्वर ही है। आप उनके दूत बनकर चोरी का पता लगाने जा रहे हैं, अतः आनंद से प्रवेश कीजिए। इस प्रसंग में विचार का मूल दर्शन यही है कि व्यक्ति अपने आप को ईश्वर का सेवक मान ले, पर यदि व्यक्ति स्वयं में प्रवृत्ति का स्वामित्व स्वीकार कर लेगा तो उसकी अहमता तथा ममता का विस्तार उसे विनष्ट कर देगा। अशोक वाटिका में श्री हनुमान जी ने सोचा कि अगर कहीं रावण की वाटिका का फल मैं अपनी इच्छा से खाऊँगा तो उसका प्रभाव पड़े बिना नहीं रहेगा, किंतु माँ की आज्ञा से प्रभु का प्रसाद बनाकर जब मैं उसे ग्रहण करूँगा तो प्रवृत्ति का दुष्परिणाम समाप्त हो जाएगा। वस्तुतः प्रसाद में केवल स्वाद ही नहीं आता है, बल्कि शुद्धता भी आती है। अगर आप मिठाई खाएँ तो स्वाद तो आएगा, पर पवित्रता नहीं आएगी। लेकिन यदि मिठाई यह भावना करके लेंगे कि यह प्रसाद है, तब स्वाद के साथ साथ आपके अंतःकरण में पवित्रता का भी संचार होगा। यही संकेत अयोध्या कांड में भी आता है। श्री भरत जी से गुरु वशिष्ठ ने कहा कि तुम चौदह वर्ष तक राज्य चलाओ और जब श्री राम वापस आवें तब राज्य उन्हें सौंपकर उनकी सेवा करना। सौंपे हूँ राजू राम के आए, सेवा करे हूँ स्नेह सुभाए।
किंतु श्री भरत जी ने ऐसा नहीं किया। जब वे चित्रकूट से लौट कर आए तो राज्य चलाने लगे। श्री भरत जी से किसी ने पूछ लिया, महाराज, गुरु जी ने तो पहले ही कहा था, पर उसी काम को आपने उल्टी पद्धति से क्यों किया? भरत जी ने कहा, भाई गुरु जी कह तो रहे थे, पर उनका अभिप्राय था कि राज्य को पहले अपना मान लो और बाद में भगवान को दे देना। इसका अर्थ हुआ कि पहले हम भोजन करें और बाद में थाली भगवान के सामने रख दें कि लीजिए, अब मैं आपको भोग लगा रहा हूँ। वस्तुतः यह प्रसाद भावना नहीं है। प्रसाद तो तब होगा जब थाली सजाकर पहले भगवान के समक्ष रखें। इस प्रसंग में आप देखेंगे कि श्री भरत ने राज्य को चलाना स्वीकार तब किया जब प्रभु ने अपनी पादुका उन्हें दी। पादुका में ही सारा रहस्य दिया हुआ है। श्री भरत ने कहा, प्रभु, मैं यही तो चाहता था, आपने मुझे पादुका दी और पादुका तो पद के लिए ही दी जाती है, अर्थात अयोध्या के राजपद को आपने स्वीकार किया है। अब राज्य आपने अपना मान लिया है तो अब मैं आपके सेवक के रूप में राज्य चलाने के लिए तैयार हूँ। इसका मूल सूत्र यही है कि अहमता तथा ममता की प्रवृत्ति का सबसे दुखद पक्ष है। अहमता तथा ममता ही प्रवृत्ति का सबसे दुखद पक्ष है। भावना यही होनी चाहिए कि सभी वस्तुएँ एकमात्र भगवान की हैं, इसीलिए जब भोग लगाया जाता है तो श्लोक भी यही बोला जाता है कि त्वदीयं वस्तु गोविंद तुभ्यमेव समर्पये। प्रभु, आपकी वस्तु ही मैं आपको अर्पित कर रहा हूँ और अब जो प्राप्त करूँगा वह प्रसाद के रूप में, आपकी कृपा के रूप में प्राप्त करूँगा। इसीलिए यदि हम चाहते हैं कि प्रवृत्ति की अहमता तथा ममता मिटे और हमारे अंतःकरण में पवित्रता का संचार हो तो वस्तुओं के परित्याग की आवश्यकता न होकर उन्हें भगवान की समझकर प्रसाद बुद्धि से लेने की आवश्यकता है। नारायण नारायण।